हाई फ्रेंज, वेलकम, मैं लक्षमन, आपका DESS कोच, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आप Wi-Fi वीडियो डोर बेल ठीक है, इसको कैसे कॉन्फीगर करना है अपने मोबाइल के उपर प्रैक्टिकली, अच्छा, अगर आपने इसका अन् इसके पूरी functionality के बारे में आपको बताई गई है, अब हम चलते हमारे actual screen के उपर, जहां पर हम इसे practically, हम demonstrate करके देखेंगे, बट आगे बढ़ने से पहले, यह हमने यहां पर हमारा वीडियो डोर बेल माउंट किया हुआ है, according to the human height के हिसाब से, ठीक है, तो 5, 5 foot से लेकर, 5. के बीच में आप जो है, इसको माउंट कर सकते हो, यहां पर हमने USB chime, जो हमें USB adapter जो हमें साथ में मिला है, हम इसी का उपयोग करके, हम इसे power देंगे, यहां पर देख सकते हो, इस तरीके से, और यह USB chime के अंदर देखोगे, तो यहां पर दो बटन होता है, ठीक है, यह दो ब इसे connect कर देंगे, तो यहां पर आप देखोगे, तो यह हमारा camera है, यहां पर हमारा IR LEDs है, और यहां पर हमारा bell button है, तो bell button को press करूँगा, तो यह start नहीं होगा, क्योंकि हमने अभी तलब device को on नहीं किया, तो पीछे एक button होता है, जो on के लिए होता है, तो generally मैं उसे on कर देत पहले से जब device आप नहा नहा लेते हो, तो वो already reset होता है, factory restore होके आता है, तो हम इसे reset करनी की तो जरूरत नहीं है, बट अगर आप future में reset करना चाते हो, तो पीछे एक reset का button भी दिया गया है, उसे भी आप reset कर सकते हो, अब हम हमारे mobile के उपर जाएंगे, और mobile के उपर हम इस तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें play store से हमें एक app download करना है, जिस app का नाम है easy cam plus, ठीक है, तो ये मैं play store से already मैंने देख सकते हो, download कर रखा है, आपको ये easily मिल जाएगा, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर जाओगे, play store पे सिरिफ इतना लिखना है, easy cam plus, ये देख सकते हो, CP plus के लिए, ये application है, ये download करने के बाद में, ठीक है, आपको इसे open करना है, normally जब first time आप open करोगे, किसी भी application को जब आप open करते हो, तो वहाँ पर बहुत सरे sign up के procedures आते हैं, ठीक है, यानि कि आपका email ID के तुरू, या अपने mobile number के तुरू, जैसे भी आप register करवाना चाते, आप उसे करवा लिजे, वो procedure मैंने already कर रखा है, because of some security purpose, reason है, तो मैं यहाँ पर directly आपको login करके सिखाना चाहूँगा, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, screen के उपर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर आप देख सकते हो, add का एक option आ रहा है, इस add option प doorbell करके एक option आ रहा है, doorbell पर हम click करेंगे, क्योंकि हमारा यह जो video doorbell है, उसमें cpl23 पर click करना है, confirm करना है कि आपका device already on है, और हमारे lights blink कर रहे है, alright, next करना है हमें, next करने के बाद में, अब हम हमारे wifi का जो router है, उससे हमें इसे pair करवाना है, तो मेरे wifi का जो password है, वो password से मैं इसको pair कराऊंगा, ठीक है, तो यहाँ पर मैं skill Mumbai को click करूंगा, skill Mumbai को click करने के बाद में, यहाँ पर अपना SSID सिलेक कर लो, जैसे कि skill Mumbai है हमारा already, और यहाँ पर मुझे password टाइप करना है, ठीक है, तो for security reason, मैं password आपको दिखा नहीं सकता, आप जैसे ही आप यहाँ पर देखो शो करूंगा, और एक music sound आएगा आपको, वो sound आपको शायद हलका सा आपको सुनाई दिया होगा, वो sound आने के बाद में, I heard a prompt पर आपको click करना है, I heard a prompt पर click करने के बाद में, यह अब pair हो रहा है, ठीक है, तो थोड़ा सा wait कर लेंगे, देखो device added successfully, तो device completely add हो चुका है, हमे इस पर done पर click कर देना है, यह हमारा camera यहां पर live हो गया, यह देखे, काफी बढ़िया, अब मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा, देखे, यह देखे, यहां से लेकर, करीबन यह आप देखोगे, इसकी wide angle कितनी जादा है, आप देखो, यहां से लेकर, यहां तक, यह इसली cover कर रहा है, बहुत बढ़िया wide angle हमें मिल रहा है, दूसरा इसके अंदर फाइदा क्या है, जब भी camera के साबने कोई भी आता है, काफी बहतरीन clarity आपको मिलती है, अभी आपको थोड़ा से इसमें आपको darkness नजार आ रहा होगा, यह darkness इस वज़े से दिख रहा है, क्यू light बोलते, वो directly नहीं आना चाहिए, उसकी वज़े से backlight compensation, highlight compensation का वज़े से बहुत सारे problems आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, हाला कि कुछ colors को लेकर हम setting कर सकते हमारे app के अंदर वो सारे features दिये गए है, all right, now, let me show you, कि कैसे हम यह USB chime को pair करेंगे, यह pair करना बहुत जरूरी है क्योंकि after pairing, after pairing, आप देख सकते हो, हम अभी तलब call कर नहीं देखा, हमने direct configure किया, और feature को समझने की कोशिश की, आचा, यहाँ पर यह जो दिख रहा है, आपको USB chime, इस USB chime को आपको सीधा plug करना है, आपके घर में कहीं पर भी आप इसे plug कर सकते हो, normally एक simple, आपका adapter कभी जो में वीडियो डोर फोल है, यानि कि में जो वीडियो डोर बैल है, जो Wi-Fi वाला है, उसे हमें चार्ज करके रखना है, जब भी चार्ज खतम हो जाएगा, आपको उसका प्रॉम्ट आपके आप के ऊपर भी आएगा, आपका जो चार्जिंग के लिए है, उसके लिए भी आप ये एडप्टर ऐसवेल आप यूज कर सकते हैं, इसके साथ पर उसका वायर यूएसभी वाला वो आपको साथ में मिलता है, तो अब हमें ये चाइम को और ये हमारे वीडियो डोर बैल को, इसको कैसे हम पैर करेंगे, इसके लिए पैर करनी के लिए आपको इस दो बट को प्रेस करके रखना है अब हम यहां पर बेल को प्रेस करेंगे यह देख सकते हो और हमारे मोबाइल के ऊपर भी यू हैव विजीटर करके एक आप्शन आ रहा है ठीक है तो यू हैव विजीटर पर हम क्या करेंगे अब यहां पर बेल बटन को प्रेस करेंगे यहां पर अब देख सकते हो यूएसबी चाइम से आपको रिंग टोन सुनाई दे रहा होगा अब यहां पर विजीटर करके आपको आप्शन दिख रहा है यहां पर आ चुका है हमारे पास में कि आपका एक कोई विजीटर आया हुआ है एक नोटिफिकेशन आ जाता है जिसके तुरू जैसी क्लिक करोगे आपका कॉल रिसीव हो जाता है और आफ्टर रिसीविंग दिस कॉल आपको देख सकते हो यहां पर कैमरा आपको दिखने लग जा रहा है यानि कि आप गाड़ी ड्राइविंग कर रहे हो आट ड्राइवि यहां पर वहां पर कोई कुछ बोल रहा है वो मुझे सुनना तो मैं एजीली सुन सकता हूँ वो सारी चीजे ठीक है काफी अच्छा है यहां पर बैटरी का लेवल दिख रहा है यानि कि 70 % की बैटरी अभी हमारा उसके अंदर एवेलेबल है ठीक है और इस यहां से मैं HD है उसे मैं change कर सकता हूँ यहां से देख सकता हूँ उपर की तरफ तो यहां पर आपका speaker के लिए यहां पर आपका जो है call के लिए है यह देखिए hello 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 तो इस तरीके से मैं call enable और disable कर सकता हूँ जैसे भी मुझे करना इसके अंदर बहुत सारे cool features दिये गए ठीक है PIR को लेकर human detection को लेकर ठीक है recording को लेकर बहुत सारे feature दिये गए आप comment करिये मैं आपको इसके सारे feature live test करके दिखाऊंगा ठीक है आप like करिये हमारे वीडियो को share करिये ठीक है मैं और भी बहुत सारी चीज़े इस camera की related मैं बनाने वाला हूँ ठीक है हमारे upcoming series इसके उपर पूरी बनने वाला हूँ लास्ट तिंग जो मैं आपको यहां पर दिखाना चाहता हूँ जो है कि यहां पर जो बटन है यहां से आप इसकी melody set कर सकते हो ठीक है यानिकि मैं इस प जिसको मैं easily यह देखिए जिसको मैं easily क्या कर सकता हूँ अपने मुताबिक उसे set कर सकता हूँ timely मैं उसे change कर सकता हूँ जो मैं set कर दूँगा वही मैं bell press करूँगा वही तरिंग्टोन यहां पर आपका बजेगा तो सो देखा आपने किस तरीके से हमने इसे configure किया बहुत आस पर easily आप इसे configure कर सकते हो और अगर आप इसे configure नहीं कर पाओ तो बहुत सारे cctv के vendors और technicians आपको आपके location पर मिल जाएंगे आप उनसे contact करके आप इसे configuration करवा सकते हो अच्छा now something more अगर आप इसके उपर सारी feature को कैसे use करते हैं जैसे human detection हो गया फिर उसके बद में night vision कैसे work कर रहा है इन सारे जितने भी features है इसके उपर अगर आप पूरा demonstration चाहते हो हमारे वीडियो को like करिए comment करके हमें बताइए कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहे that's all for this video everyone bye bye take care and see you in my another tutorial